Hey there, welcome back to our channel NA CLASS ROOM. आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो वर्ड है इनक्रेडिबल, इसका मतलब हिंदी में क्या होता है और इसी के रिलेटेड एक हम सेंटेंस भी देखेंगे। इनक्रेडिबल को हिंदी में कहा जाता है अविश्वसनीय। अविश्वसनीय मतलब कि इम्पॉसिबल टू बिलीव, किसी चीज़ में बिलीव करना इम्पॉसिबल है, उसको हम बिलीव कर ही नहीं सकते कि ऐसा सच में हो सकता है, उसे हम कहेंगे इनक्रेडिबल। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप कहीं पे जा रहे हैं और आपको एक गुफा दिखे और आप आ, हिम्मत करके उस गुफा के अंदर जाएं। पहले तो आपको बहुत ही डर लगे, फिर जब वहाँ से आप आ, बाहर हो, उस गुफा से आप बाहर हो, उस गुफा के अंदर जाके देखें कि वहाँ पे एक अलग ही दुनिया बनी हुई है, वहाँ पे एक अलग ही माहौल है, एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है, चारों तरफ जानवर और ये जानवर खेल रहे हैं, फ्लावर्स है, फ्रूट्स है और बहुत ही हरा भरा नेचर है। तो आपको यकीन नहीं होगा ना, और आप बिलीव करना इम्पॉसिबल होगा कि सच में सच में एक गुफा के अंदर ऐसा भी है जो हमने कभी देखा नहीं होगा, और आप इसको हैरान हो जाएंगे कि ऐसा सच में हो सकता है, और ये भी आप बिलीव नहीं करेंगे क्या मैं वहाँ पे सच में खड़ा हूँ। सो, ऐसी चीज़ें जिसमें बिलीव करना इम्पॉसिबल है, इसे हम कहेंगे इनक्रेडिबल, अनबिलीवेबल, ऐसा हो ही नहीं सकता, फिर भी होके आपको दिख रहा है, ऐसी चीज़ों को हम इनक्रेडिबल कहेंगे। अब इस इनक्रेडिबल को एक सेंटेंस में भी देखते हैं। जैसे हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, What an incredible performance she gave. What an incredible performance she gave, मतलब कि उसने इतना अविश्वसनीय परफॉर्मेंस किया कि जिसमें बिलीव करना इम्पॉसिबल है। जैसे कि वो लड़की पहले बहुत ही नर्वस थी और वो सोच रही थी मैं नहीं कर पाऊँगी, और उसका बिहेवियर, उसके फेशियल एक्सप्रेशंस देख के लोग सबको ही हैरान थे कि, और सबको लग रहा था कि नहीं कर पाएगी, लेकिन जब वो स्टेज में जाके अपने हुनर को दिखाए, टैलेंट को दिखाए, तो सब हैरान हो गए कि सच में इसने ऐसा कर दिखाया जो करना नामुमकिन था। उसके देख के नहीं लग रहा था कि वो ऐसी परफॉर्मेंस कर सकती है, लेकिन उसको उसने कर दिखाया। इसे हम बिलीव नहीं कर सकते, मतलब ये इतना इनक्रेडिबल उसने परफॉर्मेंस किया।
सो आई होप आपको इस वीडियो का टॉपिक समझ में आया होगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक अपना ख्याल रखें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.